कुम-कुम बागे में भी तो शादी हो रही है जियां प्राची की शादी वो दुलन बनकर मंडब में बैड़ गई सब कुछ हो गया लेकिन फिर भी वो शायद दुविधा में है कि मैंने सही किया या गलत गलत किया या सही आँ भई मन में दुविधा तो होनी ही थी क्योंकि कि दिल में कोई और है और सामने कोई और है कि तो तेरी आच से हुए ना कि ने पोट्स कि तेरी लाइब और तुझे देखना हो का कि तुझे लाइब से क्या चाहिए तुझे उसके लिए अपनी डिसेशन खुद लेने हो यह क्या चल रहा है बाबा कभी शादी करनी है कभी नहीं करनी है पहले डिसाइड तो करो ऐसा थोड़े ही होता है कि आपने इतना महंगा लहंगा पहन लिया इतनी भारी भरकम ज्वेलरी पहन ली और अब शादी को ले के कंफ्यूजन है शादी होने से पहले सोचना चाहिए था ना प्राची को फिलहाल शहाना और प्राची यहां पर ना इसी सोच में डूबे हैं कि आगे शादी करे या ना करे काफी एमोशनल है वो क्योंकि वो शादी नहीं करना चाहती हूँ और ये बात मुझे अच्छे से पता है कि वो शादी नहीं करना चाहती हूँ और मैं नहीं चाहती हूँ रनबीर से शादी हो पर हमारे पस ऑप्शन नहीं है रनबीर आया पर हमें मिला नहीं तो हम कुछ कर प्राची की हिम्मत बढ़ाती थी आज उसकी हिम्मत तूड गई है क्योंकि इन सब को लग रहा है कि रनबीर यहां पर आया क्यों नहीं और आया है तो हम सबसे मिला क्यों नहीं अरे भाई सब कुछ इतने जल्दी जल्दी हो जाएगा तो ये शादी एक महने तक कैसे चलेगी थोड़ा सबर करो सब कुछ होगा रनबीर यहां आया भी है शादी भी रोकेगा और उसके बाद प्राची के साथ उसकी शादी भी होगी रनबीर आ गए हैं पर रनबीर हमारे तक पहुच नहीं पा रहे हैं कितनी भी कोशिश कर रहे हैं वो पर पहुच नहीं पा रहे हैं जो इत साड फो रनबीर पर हमें नहीं दिख रहा है वो तो हम चाह रहे हैं कि हमें ऐसा लग रहा है कि रनबीर नहीं आया, मेरे इतने समझाने के बाद भी वो नहीं आया मैं कोशिश करूँगे, मैं दिल से चाहती हूँ कि मैं रनबीर को इसे पकड़ के लिया हूँ पर वो पॉसिबल नहीं है, पर अब समझा लिया है, अब शादी ही बाकी है आगे सीन्स को और भी खीचा जाएगा, जिसके लिए आप सब को तयार रहना है हम मुंबई से प्रतमे शानबाग के साथ, एबिपी न्यूज रिपोर्ट एबिपी न्यूज आपको रखे आगे के लिए सब करे दिए स्लोट